मैं डॉक्टर शिवानी जतुरवेदी, स्त्री एवन प्रसूती रोग बिशेशगे आजकल जैसा कि हम देख रहे हैं, हर व्यक्ति फिटनेस की तलाश में है और हर महिला खासकर फिट होना जाती है दोस्तों पतले और फिट होने में एक फर्क है पतला होना है, पतला होना, स्लिम दिखना, कमजोर होना और फिट होने का मतलब है अंदर से ताकतवर होना और अपने आइडियल बॉडी बेड तक पहुँचना इस डिफरेंस को समझना इसलिए जरूरी है कि जब हम इसे समझेंगे, तभी सही रास्ता अपनाएंगे थिन होना, बहुत सी महिलाएं अपने आपको भूका रखती है एक्स्ट्रीम डाइटिंग करती है जीरो फिगर पाना चाहती है इस सब में वजन कम होना हो, वे बहुत सारी चीज़ें खो देती है जैसे कि वो पोशक्तत्तो जो शरीर के लिए जरूरी है अपनी स्किन, अपने बाल, एज जादा दिखने लगती है और बॉडी कमजोर हो जाती है, इम्म्यूनिटी भी वीक हो जाती है सही तरीका आपने आपको फिट रखने का एक थ्री प्रांग्ट अप्रोच है नम्बर वन, आपको एक्सेसाइज करने है चाहें योगा हो, चाहें वॉकिंग, यह जिम में एक्सेसाइज कुछ न कुछ ऐसा करना है, जो आपकी हार्ट रेट को बढ़ाए और आप पसीना पसीना निकलना बहुत जरूरी है नम्बर टू, आपको सही डायेट लेनी है एक डिफरंस है डायेटिंग में और डायेट मैनेजमेंट में आपको सही डायेट लेनी है, बहतर हो अगर न्यूटरिशनिस्ट के हिसाप से ले हमारी सेंटर पे हर सैटरे हम पवित्रा सेंटर रन करते हैं जिसमें एक नूटृशनिस्ट हमारी पेशिंस को एडवाईज देते हैं और डाइट बना के देते हैं हमीशा याद रखे, मोटे होनी के लिए खाना पड़ता है लेकिन पतले होने के लिए और भी खाना पड़ता है और भी जादा खाना पड़ता है और तीसरी चीज़ है vitamins, supplements कहीं ऐसा ना हो weight loss के चक्कर में आप जरूरी पोशक तत्तु को दें यही एक तरीका है fitness या wellness पाने का